नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Competition Community की Audio Lecture श्रिंखला की आज हम बात करेंगे 36 गड़ में परिटन के विविधा आयामो तथा 36 गड़ राजी परिटन नीती 2020 के बारे में मैं हूँ परितोष चैसवाल मानोमन सदा से ही प्रकृति का साथ चाहता है इसलिए तमाम विस्तताओं से बचकर वह जहा पहुंसता है उस चाहों में जहां वह खूद को पुनरनवा कर सकता है इस प्रक्रिया में कभी वह नदियों को जीता है कभी परवतों को लांगता तो कभी जंगलों को टोहता है जिस तरह शब्दों का अलोपन चेतना को जनकरित करता है उसी तरह परियटन मन को मयूर कर जाता है परियटन केवल मनुरंजन का साधन नहीं बलकि गरीबी दूर करने रोजगार स्रीजन समाजिक सदभाव बढ़ाने का भी सशक्तमाध्यम है इसके अलावा डेश प्रदेश की अर्थ व्यवस्था सुधार ने परियावरण में सकारात्मक बदलाव लाने एवं माल तथा सेवा की गुडवत्ता सुधार का भी मौका देता है नवोधित राजे 36 गड़ विभिन्न चुनोतियों से उबरता हुआ आज इस्थापित राज्यों की श्रेड़ी में आपहुचा है परियटन के विविद आयामों को समेटता बहुत सांस्कृतिक समाजवाला 36 गड़ उस सारी विशिष्टाओं को समेटा हुआ है जिसकी परियटन उद्ध्यों को जरुरत होती है भावुक्ता भरी महमान नवाजि अपनत्व का सत्व अतिथी देवो भवो की मानसिक्ता वाले लोग प्रकृति के वर्दान, सरकारी प्रयास ऐसे कारक है जो 36 गड़ में परियटन विद्धी की दावेदारी को मस्बूत कर रहे है इन सारे विशिष्टाओं के बावजूद आज भी परियटन की छेतर में 36 गड़ पिछड़ा हुआ है आज इस ओडियो आर्टिकल के माध्यम से हम जानने का प्रयास करेंगे कि 36 गड़ में परियटन के समक्ष कौन सी चुनातिया है इसके अलावा 36 गड़ में परियटन को बढ़ाय जाने के लिए कौन से प्रयास किये गए है इसके अलावा जानेंगे 36 गड़ परियटन नीती 2020 के उद्धिशों के बारे में इस और्डियो आर्टिकल में सबसे पहले हम चर्चा करेंगे 36 गड़ में परिटन के समक्ष, उपस्थित, चुनोतिया कौन सी हैं। पहला, किसी भी खेत्र के परिटन को बढ़ाने के लिए साथ मुख्ष शेत्रों में ध्यान दिये जाने की अवशक्ता होती है। स्वागत, सूचना, सुईधा, सुरक्षा, सहयोग, सररचना और सफाई। इन सातों आधारों पर अत्रिक्त ध्यान दिया जाना चाहिए। अगर परिटकों को ये सारे चीजे प्राप्थ हो जाती हैं, फिर वो निश्विक्र होकर परिटन के लिए चले आते हैं। दूसरा, निम्न इस्तर की सड़क सेवा ना केवल परिटकों के लिए समस्या उत्पन करती है, बलकि प्रदेश की छवी को भी धुमिल करती है। परिटकों को कुछ इस्थलों में जाने के लिए कठनाईयों का सामना करना पड़ता है। परिटन को नकसलगड के रूप में प्रदरशित करते हैं। आए देखते हैं कि 36 गड़ में परिटन को बढ़ाय जाने के लिए कौन से प्रयास किये गए हैं। पहला, सितंबर 2022 में 36 गड़ परिटन मंडल और IRCTC के बीच सहमती ग्यापन समझोता हस्ता अक्षरित किया गया। जिसका मकसद 36 गड़ प्रदेश में परिटन को बढ़ावा देना है। दुसरा, परिटकों को 36 गड़ के परिटन इस्थलों की जानकारी परदाय करने है तू समस्त प्रयास किये जा रहे हैं। परिटकों की सुईधा हे तू 180-102-6515 तथा ओफिशियल वेबसाइट www.36gartourism.in पर ओनलाइन बुकिंग की सुईधा भी उबलब्द कराय जा रही है। तीसरा, राज्य के बाहर 3 तथा 36 गड़ के अंदर ही 11 परिटन सुचना केंद्रों की स्थापना की गई है। राज्य के बाहर परिटन सुचना केंद्र, दिल्ली, वडोद्रा और जबलपूर में स्थापित है। जबकि राज्य के भीतर, राज्य, बलोदा बाजार, राएगड, जगडलपूर, सिरपूर, डोंगरगड, अंबिकापूर, बिलासपूर, दुर्ग तथा राएपूर में परिटन सुचना केंद्र इस्थापित किये गए हैं। चौथा, राज्य में जल परिटन को विक्सित किये जाने के लिए 11 जलाशियों का चैन प्रथम चरण के लिए 36 गड़ टुरिजम बोड़ द्वारा किया गया है। परिटन के अनुकूल वातावरन का निर्माण एवं परिटन इस्थलों का विकास किया जाना है। परिटन को बढ़ावा देने, परिटकों को उचित आवास एवं भोजन की व्यवस्था उपलब्ध कराने के लिए 36 गड़ टुरिजम बोड़ द्वारा, 24 निजी होटलों का पंजी करण भी किया जा चुका है। आठवा, भारत सरकार के परिटन मंत्राले की स्वदेश दर्शन योजना के तहत, ट्राइबल टुरिजम सरकीट परियोजना के अंतरगत शामिल यशपूर, कुनकूरी, मैनपाट, महेशपूर, कूरदर, सरोधा दादर, गंगरेल, कोंडागाउं, नथिया नवागाउं, जगदलपूर, चित्रकोड, तथा तीरत गड़ में अतरिक्त सुईधाओं का प्र टुरिजम बोड का कठन किया गया, जिसका उद्देश, चित्रकोड को अंतरराष्ट्री इस्तर के परियतन इस्थल के रूप में विक्सित करना, तथा राजी की सांस्कृतिक तथा प्रकृतिक धरोहर को सरक्षित एवं सम्रिध करना है, ग्यारवा, इंक्रेडिबल इंडिया भारत सरकार के साथ संबंध होकर पीस दो दो हजार बाइस को दादा साहफ फाल के फिल्म फेस्टिवल दो हजार बाइस में अंतरराष्ट्री प्रचार प्रसार के उद्देश से 36 गर्ट टुरिजम द्वारा सहभागिता भी सुनिश् बोतल आर्ट एक्सपर्ट मनिशाट रंगारी के माध्यम से बोतल आर्ट प्रसिक्षन की सुईधा सुनिश्चित की गई है बस्तर जिला प्रशाशन के इस कदम से परिटन समीती को आएकि अत्रिक्त स्त्रोध भी प्राप्त हो रहे है तिरहवा, चतिसगड राजसरकार द्वारा विभिन्य देशों में निवासरत अवप्रवासी चतिसगड़ियों को एक सुत्र में जोडने तथा चतिसगड़ को परिटन के विश्व इस्तर पर पहचान दिलाने के लिए एन आर आई सेल का गठन किया गया है चतिसगड मोलके कोरबा निवासी श्री पल्लाव साह को समन्वेक मनुनित किया गया है चोधवा, चतिसगड सरकार द्वारा महराष्ट के वर्धा इस्तित सेवाग्राम की तरह नया रायपूर में भी 75 एकड़ का सेवाग्राम बनाया जा रहा है सेवाग्राम में लोककला प्रोचसाहन, चतिसगड की विशिष्ट सिल्पकला को प्रोचसाहन तथा ओपन थीएटर के माध्यम से सांस्कृति कारिकरमों का आयोजन भी सुनिशित किया गया है निशित तोर पर गांधी के सिध्धानतों को जानने तथा परिटन का एक नया अनुभव प्राप्त करने के लिए परियाटिकों की संख्या बढ़ेगी पंद्रहवा, 36 गड़ के जनजातिय शिल्प, रित्य, संस्कृति, आधी को बढ़ावा देने के लिए राश्ट्री आधिवासी रित्य महोत्सो, राश्ट्री आधिवासी साहित्य महोत्सो, लोक शिल्प जगार महोत्सो, आधी का भी आयोजन समय समय पर सुनिशित किया ग अपने मोटल और रिसॉर्ट के संचालन के लिए 30 वर्षों की लीस पर दिया जाना तै किया गया है। की सांस्कृतिक एवं पारिस्थितिक वीविधता को संरक्षित एवं समवर्धित करते हुए राश्जी की मौलिक्ता को भी बनाये रखना। तीसरा, राज्य में परिटन की गुडवत्ता के उन्यान हेतु, परिटन उत्पादों एवं परियाप्त अनुभाव तथा सेवा मानकों में सुधार करना। चौथा, राज्य में अर्ध विक्सित या अविक्सित छेत्रों के विकास के लिए परिटन को एक मुख्य उद्यों की तरह विकास के इंजन के रूप में जोड़ना, जो इस्थानी समाजी कार्थिक विकास राज्य के बहुमुल्य पारिस्थिकी तंत्र को सुरक्षित करन चठवा, संसाधनों के बहतर उपयोग के लिए साजेदारी अर्थ विवस्था को बढ़ावा देना, तथा परिटन उद्योग में उपेक्षित और अर्ध विक्सित छेत्रों की आवश्यक्ता को पूर्ण करना आईए अब देखते हैं कि 36 गड़ परिटन निती 2020 की मुख्य विशिष्टाएं क्या हैं पहला, 36 गड़ परिटन निती 2020, 16 अप्रेल 2020 को अधिसुचित की गई, जो 16 अप्रेल 2020 से 5 सालों के लिए लागू की गई है दूसरा, निती की परिकलपना जै विविदता और सांस्कृतिक विविदताओं से समरिध राज्य के रूप में अपनिक शमता के आधार पर देश के शिर्ष इकू एथनिक परिटन इस्थल के रूप में अपनी पहचान इस्थापित करना तीसरा, निती के लक्ष विशिस्थ पहचान और परिटन विकास के माध्यम से राज्य में अप्रयुक्त परिटन शमता का दोहन करना इस्थानिय समुदाय के सशक्तिकरन और सामुदायक आधार पर आजी विका के अवसर में सुधार करना तथा परिटन उद्योग से इस्थानिय लोगों के समाजिक आर्थिक विकास का लक्ष प्राप्त करना उत्तरदाई तथा सतत परिटन के सिद्धानतों के आधार पर प्रदेश में परिटन का विकास राजी के भीतर उत्तरदाई एवं सतत परिटन विकास के लिए एक प्रभावी नियामक तंत्र की इस्थापना करना इसके अलावा परिटन के छेत्र में बिना किसी भेद भाव के सभी के लिए समान अवसर प्रदान करना एवं तथा संस्थागत तंत्र की इस्थापना जो निवेश की असान अवसरों को बढ़ावा देगा पांचवा निती की व्याधिता पूर्व के परिटन निती 2002 और परिटन प्रोतसहान योजना 2006 तथा पूर्व में प्रकाशित प्रावधानों को अधिकरमित करता है राज्य में अधिसूचना जारी होने के दिनांग से पांच वर्षों तक इस निती में उल्लेखित प्रावधान पूरे राज्य में समान रूप से लागू होंगे चटवा कारे निती आशे परेटन निती 2020 की कारे योजना शाषकी एवं निजीक छेतर के सनरच नात्मक संयुक्त प्रयासों से परेटन में व्रिध्धी और राज्य को पहचान देना है राज्य शाषन इस संबंध में चार प्रमुख गतिवीधियों को सुची बत करता है परेटन अथुसनरचना में व्रिध्धी आर्थिक अवसरों के स्रिजन के साथ रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना परेटन अनुभवों एवं सुईधाय प्रदान करने के कार्य में इस्थानी समुदायों को समिलित करना तथा परेटन के माध्यम से राज्य की अध्वितिय पहचान इस्थापित करना है सात्वा इस्थानिय उद्यमी की परिभाशा इस्थानिय उद्यमी से तातपर एसे व्यक्ति या इस्थानिय व्यक्तियों के सम्हू से है जो 36 गड़ राजी के मूल निवासी है अथवा ऐसी वैधानिक इकाई जिसमें चतिसगड राजी के मूल निवासियों की भागिदारी 50% से अधिक हो आईए अब देखते हैं चतिसगड परेटन निती 2020 के अंतरगत परेटन प्रस्ताओ कौन से हैं निती के अनुसार चतिसगड देश के उभरते हुए परेटन चेतर के रूप में विक्सित होने वाले प्रथम राज्यों की श्रेणी में है चतिसगड के तीन थीम बेस्ट जिसमें एको टुरिजम, आरोगे या वेलनेस टुरिजम तथा एथनिक परेटन को शामिल किया गया है तथा अन्य ग्यारह थीम आधारित परेटन को भी सुनिश्चित किया गया है जिसमें फिल्म, क्रिशी, व्यापार, राजमार्ग, और द्योगिक, धार्मिक, धरोहर, जल, सहसिक, बैकपैकर्स तथा वन्य प्राड़ी परेटन शामिल है अब बात करते हैं इन थीम बेस्ट परेटनों के पारे में पहला इको टुरिजम ऐसे इस्थलों की जैविवी वीदता को सरक्षित रखने के साथ परेटकों को विशिष्ट अनुभाव भी प्रदान किया जाना लक्षित किया गया है दूसरा, आरोग के परेटन 2001 में 36 गड़ को हरबल इस्टेट घोशित किया गया 36 गड़ राज्य में आउशदिये पौधों की संख्या 1500 से भी अधिक है एवं व्यावशाईक रूप से उपयोगी 312 प्रजातियां एवं जड़ी बूटियां भी शामिल है जो भारत के आउशदिये पौधों में कुल निर्याद का 17 प्रतिशत तक युगदान देते हैं राज्य में हरबल आउशदियों का ज्यान रखने वाले संभावित इस्थलों की पहचान परेटन केंद्रों को विशेश परेटन उत्पादों के रूप में विक्सित कर लौक माटी कला शिल्प, पत्थर पर नकासी, सुखे फूलों का सिल्प आदी प्रचलित है इस्थानी या जन जाती विशेश ताउं से युक्त ग्रामों को चिन्हित कर ऐसे घरों में होम इस्थे और बेड एन ब्रेकफास्ट इकाई के विकास को प्रोत्साहित करते हुए परेटन को बढ़ावा दिया जा सकता है देशचकला को बढ़ावा देने के लिए प्रमुख परेटन इस्थानों को जोड़कर एथिनिक सर्किट जैसे टूरिजम सर्किट, हैंडिक्राफ्ट सर्किट एवब हैंडलूम सर्किट आधी का विकास किया जाएगा चौथा सहसिक परेटन राज्य में भूमी, जल, वायू, आधारित सहसिक गतिविधियों जैसे बंजी जंपिंग, ट्रैकिंग, रॉक क्लाइम्बिंग, आधी गतिविधियों का चिन्धांकन तथा समय समय पर बढ़ावा देने की अपार संभावनाए हैं सहसिक परेटन गतिविधियों में रूची रखने वाले परेटकों की बढ़ती संख्या की आवश्यक्ता को पूरा करने तथा नीजी निवेश एवं PPP model की सहायता लेते हुए सहसिक परेटन में छेपी अपार संभावनाओं को पूरा किया जा सकता है पाच्वा धरोहर परेटन चतिसगड में Archaeological Survey of India द्वारा संरक्षित 48, प्राचीन इसमारग और पुरातत्व इस्थल सहित 58, राज्य संरक्षित इसमारग हैं भारतिये पुरातत्व सनरक्षन द्वारा सनरक्षित इस्थलों को धरोहर परेटन के रूप में बढ़ावा देने के उदेशे से सूचना केंद्रों के विकास के साथ अन्य कारिक्रमों का आयोजन भी किया जाना चाहिए छटवा अध्योगिक परेटन 36 गड़ में कोईले तथा लोहे के साथ खनीज आधारित उद्योग काफी संख्या में है राज्य में दोहन किये जा चुके खनीजों के परितक्ति खदानों को परेटन के द्रिष्टिकोंड से विक्सित किये जाने की असीम संभावनाय है राज्य में ऐसे परेटन अनुभवों को सुरक्षा के निर्धारित्मान को एवं सुरक्षा के पुक्ता इंत जामों के साथ प्रारम किया जाना चाहिए सात्वा वन्य प्राडी परेटन राज में जय विविदता के संवर्धन एवं वन्य प्राडियों के संरक्षण के उदेश से वन्य प्राडी परियतन को बढ़ावा दिया जाएगा वन्य प्राणी पर्यटन के छेत्र से संबंधित गतिवीधिया एवं विकासकारे राज की वन नीती तथा सुसंगत नियमों एवं प्रावधानों के अनुसार की जाएगी आठवा, फिल्म पर्यटन 36 गड़ को एक आदर्श शूटिंग इस्थल के रूप में इस्थापित करने एवं पहचान दिलाने के लिए व्यापक प्रचार प्रसार किया जाएगा राज़ में फिल्म पर्यटन की संभावनाव को गती देने के लिए तथा 36 गड़ को फिल्म शूटिंग के लिए पहचान देने के लिए विशेश प्रयास किये जाएंगे जिसके तहट विभिन इस्थलों का चयन एवं उन्नयन भी शामिल है नववा एकरो पर्यटन 36 गड़ देश में धान के कटोरे के रूप में जाना जाता है राज़ की नरवा गरवा घुरवा बाड़ी की अवधारना का महत्व पर्यटकों को समझाया जा सकता है 36 गड़ राज्य धान के खेतों से परिपूर्ण होने के साथ विभिन गैर खाद दिपदार्द जैसे कॉफी, चाय, गन्ना आधी उत्पादन में भी आगे आ रहा है जिसे पर्यटन के साथ जोड़ा जाएगा तस्वा बैकपेकर पर्यटन बजट पर्यटकों के लिए पैकपेकर छातरवास की अवधारना विकसित हुई है जो पर्यटन छेतर को एक नया आयां प्रदान कर रही है विशेष्ट इस्थानों में परेटक सीजन तथा मेले महोचसो जैसे आवसरों में ऐसे परेटकों को विशेष आवाज सुईधा की आवशक्ता होती है होमिस्टे, होम किचिन, ब्रेड एंड ब्रेकफास्ट जैसी सुईधाओं का भी विकास सुनिश्चित किया गया है ग्यारवा, धार्मिक परेटन 36 गड अपने धार्मिक इस्थलों तथा धार्मिक रुप से महत्पूर्ण इस्थापत्ति के मामले में काफी महत्पूर्ण है ASI के रायपूर वृत्त के अंतरगत 6 किले और 29 मंदिर है इस पर्यटन इस्थलों में धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए अधार भुद सुईधाओं का विकास कर श्रधालू पर्यटकों में व्रिद्धिकी जा सकती है। इसके अलावा वर्ष भर आयोजीत होने वाले विभिन महोचसो भी आकर्शन के विशय होते हैं। बारवा जल पर्यटन ऐसे छित्र जो जल पर्यटन के लिए उप्यूक्थ हैं के लिए व्यापक पर्यटन नियोजन एवं अधुसनरशना विकास के लिए आवश्यक कदम उठाये जाएंगे। इस संबंध में विश्त्रित दिशा निर्देश, 36 गड़ राज्य, जल पर्यटन दिशा निर्देश के माध्यम से जारी किये जाएंगे। तिरहवा राजमार्ग पर्यटन 36 गड़ में लगबग 3250 किलो मिटर के राजमार्ग हैं, जो प्राकृतिक रूप से सुन्दर तथा हरियाली से परिपूर्ण हैं। इन राजमार्गों में विभिन पर्यटन इस्थलों के बीच परियट को हितू एक अराम दायक यात्रा के साथ मोटल, होटल और बार्ग सुईधाओं की प्रचूर संभावना हैं। चोधवा, व्यापार तथा अवकाश परियटन, जदिसगड व्यावसाय यात्रियों की अवश्यक्ताओं को पूर्ण करने के लिए व्यापार, मनुरंजन, परियटन केंद्रों की इस्थाप्णा में निवेश की अश्रीम संभावनाय हैं। राज विभिन परियटन इस्थलों में माईस यानी मिटिंग, प्रोचसाहन, सम्मेलन तथा प्रदर्शनियों से संभधित आयोजनों को बढ़ावा देगा। आईए अब बात करते हैं महमान नवाजी के बस्तर यह मॉडल के बारे में। 36 गड में सरकार ने परियटन छेत्र में अब तक के सबसे असरदार मॉडल पर काम करना शुरू कर दिया है। बस्तर से लेकर सरगुजा गए कही परियटन छेत्रों में सरकार अलग-अलग कॉंसेप्ट पर काम कर रही है। बस्तर में आमचो बस्तर परिटन उतनेयन के नाम से परिटन मॉडल की शुरुवात की गई है जिसमें परिटन छेत्र और वहां आने वाले परियटकों की जिम्मेदारी इस्थानी गाँ वालों को सौब दी गई है इसके अलावा इसके लिए उन्हें बकायदा ट्रेनिंग भी दी गई है तथा बाद में उन्हें स्वरोजगार तथा रोजगार से भी जोड़ा गया है इससे सबसे बड़ा लाब ग्रामिडों की आयमे व्रिधी के साथ साथ काम की तलाश में बाहर पलायन करने वालों में भी कमी के रूप में दिख रही है देखते हैं कि मॉडल के विभिन पहलू कौन से है पहला परियटन केंद्रों को विक्सित कर परियटकों के लिए तयार कर वहां सारी व्यवस्थाएं जैसे बिजली, पानी, कैंटीन, इस्थानी खादे पदार्थ, बैठने तथा घूमने के लिए अत्रिक्त जगह तयार करना आदी शामिल है दूसरा, ग्राम पंचायत परियटन समीती का गठन कर समूह से जोड़ना जिस छेत्र में परियटन केंद्र हैं, वहां आसपास के गाउं के युवाओं और महिलाओं को रोजगार से जोड़कर उन्हें काम सौपना तीसरा, होमिस्टे के जरिये गाउं के लोगों के घर को तयार कर उन्हें परियटकों के रुखने और ठहरने की व्यवस्था लायक बनाये जा रहा है ताकि ग्रामणों की आय भी बढ़ सके परियटकों की खुशी के साथ लोगों की आमदनी भी बढ़ सके परियटन केंदर और वहां की सारी व्यवस्थाओं को एक सरकीट से जोड़कर सारी चीजों की मॉनिटरिंग की जा रही है वेबसाइट से होमस्थे, एडवेंचर, बस की बुकिंग के लिए भी रेजिस्ट्रिशन किये जा रहे है चटवा, बस्तर हेरिटेज वॉक हेरिटेज वॉक के जर्ये टुरिस्ट गाइड तयार किये जा रहे है पढ़े लिखे युवाओं को इसके लिए ट्रेनिंग तक दी गई है और इसके बाद उन्हें इस्थानी धरोहर, परिटन इस्थल और एतिहासिक इस्थल को प्रस्तुत करने की कला सिखाई जाएगी ये युवग अब हेरिटेज वॉक के जर्ये टुरिस्टों को बस्तर के बारे में बता कर काम करने लगे है साथवा बस्तर होमिस्टे होमिस्टी एक ऐसी विवस्था है जो बस्तर के इस्थानी आदिवासियों और गावों में रहने वाले उनके अपने मकानों में तयार किये गए हैं अगस्त 2022 तक 36 होमिस्टी तयार किये जा चुके हैं ये जोबड़ी नुमा और आदिवाशियों के परिवेश को दर्साने वाले हैं आठवा घूमो बस्तर घूमो बस्तर के लिए शाशन ने बसों का इंतजाम किया है ताकि बस्तर आने वाले सभी पर्यटक, सभी चैनित, 29 इस्थलों का ब्रह्मण, आसानी और सुईधा जनक तरीके से कर सकें घूमो बस्तर के अंतरगत पाँच समीतियों का निर्माण किया गया है पहला स्वक्षता समीति पर्यटन इस्थलों पर साफ सफाई की जिम्मेदारी इस समीति को दी गई है जिसका काम पर्यटन इस्थलों में साफ सफाई, स्वक्षता तथा सुरक्षा करना है इसके अलावा फ्लोरा और फोना को भी सुरक्षित रखने की जिम्मेदारी इस समीति को दी गई है दूसरा खाद्य समीती पर्यटन इस्थलों में छोटे होटल, भोजनाले, कैंटीन और कैफे के संचालन की जिम्मेदारी इस समीती के पास है इस समीती से जिड़े लोग भी इसका संचालन करते हुए लोकल फूड बना रहे हैं तीसरा डांस एंड क्राफ्ट समीती पर्यटन इस्थल में ठहरने वाले पर्यटकों के लिए डांस और क्राफ्ट मेकिंग का भी इंतजाम किया गया है इसे भी सिस्टेमेटिक कर इस्थानी ग्रुप को समीती से जोड़ा गया है चौथा एडवेंचर स्पोर्ट समीती पहाडों पर ट्रेकिंग, दलपत सागर और इंद्रावती में बोटिंग, रिवर राफ्टिंग, जंगल वॉक, कैम फायर, आधिका आयोजन करानी की जिम्मेदारी इस सम्हू को दी गई है इससे भी पर्यटक काफी मात्रा में अकर्शित हो रहे है पर्यटन इस्थलों में आम तोर पर पार्किंग की जिम्मेदारी ठेकेदारों को दी जाती है जिससे वहां के लोगों को फायदा नहीं पहुँच पाता है बस्तर के सभी परेटन केंद्रों में समुह को जिमेदारी दी गई है कि वो पार्किंग की व्यवस्था को समालते हुए अत्रिक्त आय भी प्राप्त कर सके कुछ साल पहले तक बस्तर में घुमने की कलपना भी नहीं की जा सकती थी लेकिन अब बस्तर परेटन का एक बड़ा हब बन चुका है बस्तर में 29 परेटन इस्थलों के विकास के साथ जहां एक और रोजगार की उपलब्धता सुनिशित की जा रही है वहीं दूसरी और गाउं की विकास को भी सुनिशित किया जा चुका है अब बात करते हैं 36 गड़ टुरिजम बोड तथा इन्सके प्रमुख उद्धिश्यों के बारे में राज शाषन द्वारा देश एवं प्रदेश के आर्थिक, सांस्कृतिक एवं समाजिक विकास में परिटन के महत्पूर्ण वियोगदान को स्तिष्टी गत रखते हुए 173 के प्रावधानों के तहट 8 अप्रेल 2003 को किया गया बोड के अध्यक्ष तधा उपाध्यक्ष की नियुक्ति राज सरकार द्वारा की जाती है आईए अब देखते हैं कि 36 गड़ टुरिजम बोड के प्रमुख उद्धिश कौन से हैं पहला विपडन और व्यापक प्रचार प्रसार के माध्यम से 36 गड़ के विभिन परिटन इस्थलों को राष्ट्रिय एवं अंतरराष्ट्रिय पहचान दिलाना दूसरा राज्य में परिटन अदुसन रचन का विकास करना जिसे से परिटकों के लिए मोल भूत स्विधाय उपलब्ध हो सकें तीसरा चतिस गड़ में परिटन अनुभव की गुडवत्ता एवं अकर्षण को सुद्रिड करना चोथा, राज्य की सुध्रिड एवं विविद सांस्कृतिक विरासत का संरक्षन संवर्धन एवं प्रचार प्रसार करना पांचवा, संबंधित छेत्रों में आर्थिक विकास के लिए परिटन के युगदान में व्रिद्धी करना चटवा, परिटन संबंधित अधु संरक्षन के विकास में निजी निवेशिकों के प्रयतनों को प्रतसाहित करना सात्वा, राज्य इस्तरिय, राष्ट्रिय, सांस्कृतिक, सामाजी तथा अन्य उत्समों का आयोजन करना तथा ऐसे आयोजनों में सहायता करना शामिल है 36 गड़ जैसे सांस्कृतिक, भौगोलिक, विवीधता वाले प्रदेश में परिटन के छेतर में असीम संभावनाए है हाला कि इस रास्ते में समस्याएं भी कम नहीं है, लेकिन इमानदार प्रयास किये जाएं तो उन पर पार पाना कोई मुश्किल काम नहीं है 2020 में घोशित 36 गड़ परिटन निती 2020 ने जहां इस छेतर में विकास के लिए विभिन पहलवों को छुआ है, वहीं विभिन समाजिक संगठनों से लेकर कॉर्पोरेट जगत की उत्साही भागेदारी ने उम्मीदों को एक नई रोशनी दी है फिलहाल वक्त आ गया है कि प्रदेश में परिटन की असीम संभावनाओं को भुनाने के लिए इसके विभिन अंशधारक एक जूठ होकर समेकित प्रयास करें धन्यवाद